Rajasthan Royals versus Gujarat Titans, क्या ज़बरदस्त मैच हुआ है। आईपीएल बिल्कुल अपनी पीक पर आ चुका है इस वक्त। यकीन करें आज ईद, आज तो ईद का दिन है, सबसे पहले आप सबको ईद मुबारक। अब बात करते हैं उस थ्रिलर मैच पर। यार Rashid Khan, Rashid Khan लाहौर कलंदर्स में क्यों नहीं थे इस बार और लाहौर कलंदर का क्या हाल हुआ ये आपको अच्छी तरह पता होगा। गुजरात टाइटंस की तरफ से खेलते हुए अगरचे विद the ball वो अक्सर मैच जितवा चुके हैं गुजरात टाइटंस को, लेकिन इस बार विद the bat क्या ज़बरदस्त उस बंदे ने इनिंग खेली है। पूरी हाईलाइट में बात करेंगे राजस्थान रॉयल्स और गुजरात टाइटंस के दरमियान होने वाले ये मैच पर। सत्रहवें ओवर में ये लग रहा था कि ये मैच राजस्थान रॉयल्स अपना पांचवा मैच जीतकर पोजीशन जो है आईपीएल 2024 में मजीद मजबूत कर लेगा अपना, लेकिन गुजरात टाइटंस को भी ये मैच जीतना बहुत ज़रूरी था अगर उन्होंने टूर्नामेंट में अलाइव रहना था। सत्रहवें ओवर तक तो ऐसा लग रहा था कि गुजरात टाइटंस दूर दूर तक नज़र नहीं आ रही, फिर उसके बाद एंट्री करते हैं राशिद खान और रिवतिया। ये एंड में जाकर मैं ज़रा इस पर बात करते हैं, पहले शुरू से मैच को लेकर चलते हैं और आपको तफसील से बताते हैं कि हुआ क्या है इस मैच में। बड़ा थ्रिलर था, बहुत कुछ था। संजू सैमसन की कप्तानी पे भी बात करेंगे, कितना बड़ा ब्लेंडर उसने जो अवेश खान को ओवर देकर किया, उस पर जो है वो बात करते हैं ज़रा। राजस्थान रॉयल्स ने पहले बैटिंग करते हुए 196 करा, एक अच्छा टारगेट, एक ऐसी टीम जो अभी तक अनबीटन है आईपीएल 2024 पे अभी तक कोई भी मैच नहीं हारे, चार मैच जीत चुके थे, अपना पांचवा मैच खेलने राजस्थान रॉयल्स। 196 का एक बेहतरीन जो है वो टारगेट उन्होंने सेट करा। जायसवाल दोबारा नाकाम रहे, नाकाम तो नहीं कह सकते लेकिन स्टार्ट लिया, कैरी ऑन नहीं कर सके, लंबी इनिंग नहीं कर सके, नौ गेंदों पर 24 रन बनाए। जॉस बटलर 10 पे 8 ऑफ कलर है बिल्कुल। संजू सैमसन की यहाँ तारीफ बनती है बैटिंग में, अभी कप्तानी की बात नहीं करूंगा मैं संजू सैमसन की, ना फील्डिंग वगैरह की बात करूंगा। अड़तीस गेंदों पे अड़सठ रन मारे, 178 का बेहतरीन स्ट्राइक रेट, सात चौके दो छक्के, एक अच्छी बैलेंस इनिंग कप्तानी के लिहाज से खेल कर गए संजू सैमसन, मुसलसल परफॉर्म कर रहे हैं और ये केएल राहुल के लिए भी खतरे की घंटी है। केएल राहुल लखनऊ की तरफ से खेलते हुए कुछ ज़्यादा जो है वो इम्प्रेस नहीं कर पा रहे, एक्सपीरियंस है अगरचे, लेकिन संजू सैमसन मुसलसल अपने पाँचों पाँचवें मैच में जो है वो लगातार परफॉर्मेंस आपको देकर करते हुए नजर आता है। फिर एंट्री मारता है Riyan Parag. इस लड़का ने इस लड़के ने इस आईपीएल में ना जो है बहुत ज़्यादा इम्प्रेस किया है। Riyan Parag आपको याद होगा एमर्जिंग एशिया एमर्जिंग एशिया का भी हो रहा था I think, जिसमें पाकिस्तान की टीम भी शामिल थी और मेहरान मुमताज़ ने इसको बोल्ड मारा था Riyan Parag को, एक या दो रन पे ये खेल रहा था उस वक्त। तो उस वक्त ऐसा लगता था कि इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, नहीं, नहीं है लड़के का ना, क्योंकि मेहरान मुमताज़ एक अच्छा बॉलर है लेकिन बोल्ड होना फिर उसके बाद बिल्कुल साइड लाइन हो गया था। लेकिन अब आईपीएल में जैसे उसने एंट्री मारी है क्या ज़बरदस्त वो बैटिंग कर रहा है कुछ पिछले कुछ मैचों से। एक तो ऐसा होता है कि आपकी अगर टीम परफॉर्म कर रही होती है तो कॉन्फिडेंस आपके अंदर वैसे भी आ जाता है कहीं ना कहीं से। तो Riyan Parag के साथ भी यही हो रहा है, अड़तालीस गेंदों पे अठहत्तर रन का ज़बरदस्त स्टार्ट और एंड करा है इसने आके रा, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से। बहुत ज़बरदस्त इनिंग खेल गए, तीन चौके पाँच छक्के मारे। इससे अंदाज़ा लगा लें आप कि किस लेवल पर वो बंदा जो है वो दिमाग बना कर आया था अपना कि दो सौ करना है। अगर से दो सौ नहीं हो सका लेकिन फिर भी एक अच्छा जो है वो टोटल सेट कर दिया। हेटमायर ने आगे फिर एंड में जो पांच गेंदें खेली तेरह रन बनाए, एक छक्का एक चौका, ये सारी चीज़ें मिलाकर एक सौ छियानवे हुआ। और उसके जवाब में सुदर्शन एक अच्छा जो है टाइटन की सबसे अच्छा स्टार्ट फराहम कर रहे थे, लेकिन वो भी ज़्यादा कैरी ऑन नहीं कर सके। उनतीस गेंदों में पैंतीस रन बनाकर एक सौ बीस के स्ट्राइक रेट से सुस्त बैटिंग करते हुए सिर्फ एक छक्का मारा और तीन चौके मारे, आउट हो गए। शुभमन गिल ने एक ज़बरदस्त इनिंग खेली, कैप्टन संजू सैमसन की तरह खेली, लेकिन फिनिश नहीं कर सके। सेट कर दिया था टारगेट, लेकिन बीच में जाकर फिर स्लो हो गए। चवालीस गेंदों का सामना किया, बहत्तर रन मारे शुभमन गिल ने, चार छः चौके दो छक्के इसकी इनिंग में शामिल थे। मैथ्यू वेड यार ये बुढ़ा हो गया, अब इसको ख़त्म कर देना चाहिए। छः गेंदें खेली, चार रन बनाए। ये सारे अब जितने भी रिटायर प्लेयर हैं ना, अब इसको आईपीएल में मज़ा नहीं करते ये लोग भी अब। उसके बाद मनोहर कुलदीप सिंह ने बोल्ड मारा, शंकर भी कुछ नहीं कर सके, युजवेंद्र चहल ने इसको बोल्ड मारा। रिवतिया और राशिद खान जब आए ना, जब ये आउट हुए ना, मनोहर हो गया, शंकर हो गया, वेड हो गया, जब ये वाली विकेटें गिरी ना तो सारा प्रेशर वह टाइटंस के ऊपर आ गया था और उनको ये मैच जीतना ज़रूरी था अगर आईपीएल में जो है वो अलाइव रहना है। फिर राशिद खान की और रवतिया की एंट्री होती है और इन दोनों ने क्या ज़बरदस्त खेला। रिवतिया बेचारा <laughs> यार वो गोलू वोलू है, उसने तीसरा रन नहीं जो है वो भागा किया, तीसरा रन था वो, तीसरा रन था, अगर वो मतलब थोड़ी सी एफर्ट ज़रूर करते, लेकिन खैर मैच जीत गए तो आपको मायने नहीं रखता आपका रन आउट होना। रवतिया रन आउट हुए एंड में आके ग्यारह गेंदों पे बाईस रन मारे, ऑलमोस्ट दो सौ का स्ट्राइक रेट, बेहतरीन स्ट्राइक रेट प्रेशर कंडीशन में। उसके बाद सारी जो कमी है ना वो राशिद खान ने पूरी की, ग्यारह गेंदें खेली, चौबीस रन मारे, क्या ज़बरदस्त दो सौ अठहत्तर के स्ट्राइक दो सौ अट्ठारह के स्ट्राइक रेट से। तो इस तरह जो है वो नैया पार लगा दी गुजरात टाइटंस की राशिद खान ने। अब बात करेंगे संजू सैमसन की कप्तानी पर। मैंने शुरू में आपसे कहा था कि मैं उसकी बैटिंग की तारीफ करूंगा लेकिन कप्तानी नहीं की नहीं करूंगा। भाई जब ट्रेंट बोल्ट जैसा इतना वर्ल्ड क्लास बॉलर, इतना बड़ा बॉलर आपकी प्लेइंग इलेवन में है, उसे दो ओवर में सिर्फ आठ रन दिए हैं, चार की इकॉनमी है, तो आपने उसको अवेश खान पर फोकियत किस खुशी में दी, किस वजह से आपने उसको चार ओवर में अड़तालीस पड़वा दिया अवेश खान को, फिर भी आपने उसको अपना जो है वो आखिरी ओवर दे दिया। ट्रेंट बोल्ट का ओवर करवाना बनता था ये। इस वक्त समझ नहीं आ रही थी संजू सैमसन की फील्ड रिप्ले रिप्लेसमेंट भी देख लेना आप, बॉलर गेंद कहाँ कर रहा है, फील्डर कहाँ खड़ा हुआ है, चौके तीन से चार चौके तो मतलब गिफ्ट के तौर पर गुजरात टाइटंस को राजस्थान रॉयल्स वालों ने दिए। आप शुरू के चार मैच जीत चुके हैं, आपकी विनिंग स्ट्रीक चल रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप कप्तानी में इतने बड़े बड़े ब्लेंडर मारें कि ट्रेंट बोल्ट जैसे बंदे को आप, आ, उसके दो ओवर रहते हों और उसके बदले आप आवेश खान को बोलें कि आप आके जो है वो पंद्रह रन डिफेंड करें। खैर, ईद का दिन एक अच्छा थ्रिलर मैच देखने को मिला, एंजॉय किया लोगों ने। ईद मुबारक वंस अगेन आप सबको। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अल्लाह हाफिज़।